नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाएँगे marshmallow से रिच और क्रीमी मिल्क शेक। बहुत ही इजी सी रेसिपी, लेकिन स्वाद बहुत ज़्यादा अच्छा। आइए बनाना शुरू करते हैं। मिल्क शेक के लिए हम लेंगे सबसे पहले साढ़े सात सौ ग्राम फ्रेश दूध, चार चम्मच जितनी चीनी और आधा चम्मच vanilla essence. अब हमने लिया है एक मिक्सी का जार, जिसमें सबसे पहले हमने जो साढ़े सात सौ ग्राम दूध ले रखा था, वो डाल दिया है। उसके बाद हम डालेंगे इसमें चीनी और साथ ही में हम डाल देंगे वेनिला एक्सट्रैक्ट जो हमने लेकर रखा था। इसके अलावा हम इसमें डालेंगे लगभग 12 से 15 जितने मार्शमेलोस। इसके सिवा हम इसमें डालेंगे vanilla ice cream लगभग 150 ग्राम जितनी। सभी सामग्री डालने के बाद हम मिक्सी का जार कर देंगे बंद और इसको हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। Marshmallow शेक हमारा बन चुका है। अब हम करेंगे इसकी गार्निशिंग की तैयारी। मिल्कशेक भरने के बाद ग्लास में हम ब्लेंडर से जो हमने ब्लेंड किया था, वो झाग भी इसमें डाल देंगे। और उसके बाद हम उस पर फिर से रखेंगे थोड़ी सी vanilla ice cream और। बिल्कुल नए तरीके का marshmallow शेक हमारा बनकर बिल्कुल रेडी है। garnish किया है दोस्तों मैंने अलग अलग तीन तरह से। इसके सिवा भी अगर आपके दिमाग में कोई और गार्निशिंग का आइडिया आता है तो आप वो भी इसके लिए यूज़ कर सकते हैं। बच्चे और बड़े सभी की मनपसंद रेसिपी दोस्तों, बहुत ही जल्दी बनती है, बहुत इजी बनती है। उम्मीद है दोस्तों आपको मेरी ये जो रेसिपी है वो बहुत पसंद आई होगी। तो प्लीज़ दोस्तों मेरी रेसिपी को लाइक कीजिए, दूसरों के साथ शेयर कीजिए, कैसी बनी उसका कमेंट भी कीजिए। और अभी तक अगर आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले मुझे सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप मेरे साथ जुड़े रहे नए नए अपडेट्स के लिए। शुक्रिया।